हाय एवरीवन, सो इस वीडियो में बात करेंगे हम EY के हाइक्स के बारे में और बिल्कुल भी हवाबाजी की कोई बात नहीं है। इस साल के जो आंकड़े हैं उस हिसाब से ही हम बात करेंगे कि इस साल कैसी हाइक्स EY ने दी हैं। उस फैक्ट के ऊपर हम आगे के डिस्कस करेंगे इस वीडियो के बारे में कि आप क्या हाइक्स एक्सपेक्ट कर सकते हो EY से, ठीक है। तो उसको लेकर चलते हैं और फटाफट से अपने मुद्दे की बात करते हैं कि EY में हाइक्स कैसी हैं, आप अपना सैलरी क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो आफ्टर वन ईयर टू ईयर, तो उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं EY हाइक्स की बात करूं तो यहाँ पर आपको जनवरी के अराउंड सबसे पहले डिफ़ॉल्ट हाइक्स मिलती है। अब भाई इस हाइक का क्या मतलब है, इसको EY हाइक बोलती है और जिसको डिफ़ॉल्ट बोला जाता है। डिफ़ॉल्ट इसका मतलब ये है कि ये डिपेंड नहीं करता कि आपका परफॉर्मेंस कैसा है, बट आपको इतनी हाइक तो मिलेगी ही। इसका मतलब ये है, मतलब आप कैसा भी परफॉर्मेंस करो बट ये चीज़ डिफ़ॉल्ट है, आपको इतनी हाइक तो मिलनी ही है। सो, अगर मैं बात करूँ स्टार्टिंग पैकेज विद 4.5 LPA, जो कि आप में से ज़्यादातर लोगों का होगा जो बेसिकली एनालिस्ट के रोल पर काम कर रहे हैं या सॉफ्टवेयर एसोसिएट सॉफ्टवेयर इंजीनियर के पोस्ट पर काम करते हैं, आप सबका पैकेज 4.5 होगा। तो आप लोग उस हिसाब से हाइक्स को कैलकुलेट कर सकते हो। अगर आपकी कोई और पोस्ट है तो आप फिर मैं आप यहाँ पर आपको परसेंटेज बोलूँगा हाइक्स के, तो आप कैलकुलेटर से कैलकुलेट कर सकते हो कि आपकी कितनी हाइक्स निकल रही है। यहाँ पर मैं 4.5 LPA वालों के हिसाब से बता रहा हूँ, ठीक है। तो जी जो जनवरी में डिफ़ॉल्ट हाइक होती है ये है पाँच से दस परसेंट और ये हाइक्स हैं डिफ़ॉल्ट। डिफ़ॉल्ट का मतलब क्या होता है, ये तो होनी ही है मिनिमम, ये हाइक तो आपको मिलेगी ही जो पाँच से दस परसेंट होती है। अगर मैं बात करूँ four point five L P A package की, तो आपकी इन हैंड सैलरी लगभग अराउंड बत्तीस हज़ार के होने वाली है। बत्तीस हज़ार के आसपास आप मान सकते हो कि आपको इतनी सैलरी मिल रही होगी। और अगर मैं उस पर ये हाइक्स अप्लाई करूँ टेन परसेंट की, तो आपकी जो सैलरी है वो अराउंड थर्टी सिक्स थाउजेंड हो जाएगी, ठीक है। थर्टी सिक्स थाउजेंड के अराउंड आप मान सकते हो आपका सैलरी पैकेज बढ़ जाएगा आफ्टर जनवरी। ये फर्स्ट आपको एक हाइक होती है जो मिलती है डिफॉल्ट हाइक। इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी आई थिंक है, इसलिए मैं बार बार रिपीट करके अच्छे से समझा रहा हूँ जिससे आपको समझ में आ जाए, ठीक है। तो ये पाँच से दस परसेंट के लगभग वेरी करती हैं और जनवरी के महीने में होती हैं। अब जो आती है मेन, जिसको EY बोलती है इंक्रीमेंट, इंक्रीमेंट ये होता है आपके सितंबर के महीने में, और सितंबर के महीने में बेस्ड अपॉन योर रेटिंग्स ये इंक्रीमेंट मिलता है। अब मैं अगर रेटिंग्स की बात करूं तो यहाँ पर मैं EY में रेटिंग्स को क्या बोला जाता है उनको तो मैं यहाँ डिस्क्लोज नहीं कर सकता, लेकिन आप वन टू थ्री फोर समझ लो, ठीक है। वन टू थ्री फोर, मैं पर्सनली EY में काम नहीं करता हूँ, वन टू थ्री फोर, ठीक है। तो इस इसको आप मान लो वन जनरली नहीं मिलती लोगों को, बेसिकली ज़्यादातर लोगों को मिलती है टू और थ्री, और फोर भी जिन्होंने बिल्कुल बकवास काम किया है उनको फोर मिलती है, और जनरली ये किसी को नहीं दी जाती है, ठीक है। वन और फोर को आप छोड़ दो, एवरेज की बात करते हैं, ज़्यादातर 95% लोगों को मिलती है या तो रेटिंग टू और या तो रेटिंग थ्री। रेटिंग टू मतलब अच्छी वाली, रेटिंग थ्री थोड़ी उससे नीचे, ठीक है। तो इसके बेस पर आपको हाइक मिलती है जो आपको मिलेगी सितंबर के महीने में। अब ये कितनी होती है इसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो अगर ये आपका फर्स्ट ईयर है और अगर आपको रेटिंग मिली है टू, तो आपको कहीं ना कहीं जो हाइक होगी वो मतलब इंक्रीमेंट होगा वो आपको कहीं ना कहीं मिल रहा होगा।
तीस परसेंट से लेकर से लेकर चालीस परसेंट तक। तो अगर आपकी दो रेटिंग है तो आपको मिल रहा होगा तीस परसेंट से चालीस रेटिंग तक, तीस से चालीस परसेंट के बीच में, ठीक है। अब ये आपको सुन के थोड़ा ज़्यादा लग रहा होगा, बट EY में हाइक्स काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होती है, तो इतनी आपको हाइक मिल जाती है अगर आपको दो रेटिंग मिली हुई है, सेकंड रेटिंग अगर आपको मिली हुई है तो थर्टी टू फोर्टी परसेंट आप हाइक एक्सपेक्ट कर सकते हो। अब इतनी हाइक के बाद भैया हमारी सैलरी क्या हो जाएगी बढ़कर, तो उसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो अगर आपको सेकेंड रेटिंग मिलती है तो बेसिकली आपकी जो सैलरी है वो आपकी थर्टी सिक्स थाउजेंड से सीधे पहुंच जाएगी forty six to forty seven thousand, मतलब इतना ज़्यादा इंक्रीमेंट हो जाएगा, आप इतने आगे पहुंच जाओगे। और अगर आपका पैकेज कुछ और है तो आप उस पर ही परसेंटेज कैलकुलेट कर सकते हो, परसेंटेज लगभग कितना ही रहता है, ठीक है। अब अगर आपकी रेटिंग अगर थ्री है, थ्री, ये मैंने टू रेटिंग की बात करी, अगर आपको थ्री रेटिंग मिली है तो आपका जो हाइक परसेंटेज है वो रहता है लगभग बिटवीन ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट, ठीक है। अब ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट रहेगा और इससे आपकी सैलरी पहुंचेगी बयालीस से तैंतालीस हज़ार तक, which is also very good. तो इतना तो सैलरी आपको मिनिमम हो ही जाता है, मतलब आप सोचो यार तैंतीस हज़ार से चालू करके एक साल में आपकी सैलरी बयालीस सैंतालीस हज़ार तक तो मिनिमम पहुंच ही जाएगी। तो ये काफ़ी बढ़िया हाइक्स हैं और अगर आपकी रेटिंग सही रहती है तो आपकी सैंतालीस हज़ार तक सैलरी पहुँच जाती है, ठीक है। अब अगर इसके आगे की ईयर्स में मैं बात करूँ तो ये फर्स्ट ईयर की बात थी, अब आगे की ईयर से थोड़े से चीज़ें चेंज होती हैं। डिफ़ॉल्ट हाइक तो लगभग आपकी उतनी ही रहेगी पाँच से दस परसेंट के बीच में, और लगभग दस परसेंट की आपको मिलती है डिफ़ॉल्ट हाइक जनवरी के अराउंड। और फिर आपको सेकंड ईयर में अगर आपको टू रेटिंग मिलती है तो आपकी जो सैलरी होगी वो कहीं ना कहीं बीस, पच्चीस, तीस परसेंट के आसपास कहीं इंक्रीमेंट हो रही होगी, बीस से तीस परसेंट आप बोल सकते हो, डिपेंडिंग अपॉन के उस ईयर में कंपनी का फाइनेंशियल परफॉर्मेंस कैसा है, तो ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट कुछ आपकी सैलरी बढ़ रही होगी। और अगर आपकी रेटिंग थ्री है तो कहीं ना कहीं आपकी सैलरी fourteen percent to twenty percent increment हो रही होगी, ठीक है, फोर्टीन टू ट्वेंटी परसेंट अगर आपकी रेटिंग थ्री है। और ये उस पर भी डिपेंड करता है कंपनी का फाइनेंशियल परफॉर्मेंस कैसा है। तो फ्रॉम सेकेंड ईयर टू जितनी भी आगे की ईयर है उसमें लगभग आपका इंक्रीमेंट ऐसा ही जाएगा, मतलब आपका जो सैलरी इंक्रीमेंट है वो आपका कहीं ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट होगा अगर आपको सेकंड रेटिंग मिल रही है, और अगर आपकी थ्री रेटिंग है तो कहीं ना कहीं आपको फिफ्टीन ट्वेंटी परसेंट के अराउंड आपको इंक्रीमेंट मिल रहा होगा। और जनवरी में डिफॉल्ट आपको टेन परसेंट की हाइक मिलती रहती है, जिससे अगर आप कैलकुलेट करो तो मिनिमम हाइक तो आपको बीस पच्चीस परसेंट मिलती ही है, और उसके ऊपर अगर आपका हाईएस्ट हाइक की बात करो तो वो लगभग थर्टी फाइव फोर्टी परसेंट तक जाती है, ठीक है, EY में। और ये एप्लीकेबल है सेकंड ईयर और थर्ड ईयर के लिए। आप अपने हिसाब से कैलकुलेटर में कैलकुलेट कर सकते हो कि इस सैलरी के बाद आपको अगर सेकंड रेटिंग मिलती है, जैसा मैं आपको दोबारा रिपीट बोल देता हूँ, अगर आपको सेकंड रेटिंग मिलती है तो आपको पंद्रह से पच्चीस परसेंट, और अगर आपको थ्री रेटिंग मिलती है तो बारह से सॉरी सॉरी अगर आपको सेकंड रेटिंग मिलती है तो बीस से तीस परसेंट, और अगर आपको थ्री रेटिंग मिलती है तो पंद्रह से बीस परसेंट, लगभग इतना हाइक मिलना चालू हो जाता है सेकंड ईयर ऑनवर्ड से, और डिफॉल्ट हाइक तो टेन परसेंट रहती ही है। तो इस प्रकार की कुछ आपकी हाइक्स रहने वाली हैं। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। मैंने बिल्कुल फैक्चुअल आंकड़ों के हिसाब से आपको चीज़ें बताई हैं। And if you like the video you can like this video and subscribe this channel for more videos like this. Thank you.